टी ट्वेंडी वर्ल कप में उलट फेल चार बड़ी टीबो का विगड़ गया समी करण के आज बार हो जाएगी पाकिस्तान 2009 की वर्ल चेंपियन पाकिस्तान पहले अमेरिका से हारा आज भारत से पिटने की बारी करलो महाजीत की तैयारी भारत पॉजिटिव की एक्स्क्लिव पिच रिपोर्ट बरले बाजो को आज होगी मुश्किल नाबाद रहे कोली तो पाकिस्तान का जीतना नामुम्किन रेकार्ड भारत के साथ पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम में अच्छे नहीं आलात रोई टेंड कंपनी करेगी काम तवाम तैयारिया मुकमल है, फैंस भी बेकरार है, बस अब रात आट बजे का इंतिसार है, फिर शुरू हो जाएगा सबसे बड़ा मुकाबला क्योंकि आज हमने सामने हैं दो सबसे कड़े प्रतिदवन्दी यानि भारत और पाकिस्तान वर्ल्ड कप टी ट्वेंडी में भारत पाकिस्तान पर एक के मुकाबले छे जीत के साथ भारी है, लेकिन आज रोई टेंड कंपनी ने जीत की, खास तैयारी किये है, टॉस जीतों और पाकिस्तान को वर्ल्ड कप से बाहर फेको, कैसे, जड़ा ये समझिए टी ट्वेंडी वर्ल कप में अब तक चार बड़े उलट फेर हो चुके, अमेरिका से हार कर 2009 की चैंपियन पाकिस्तान और अफगानिस्तान से हार कर 2021 की रनर अप, न्यूजिलेंड की मुश्किलें बढ़ गई है, डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड दो मैच की बाद इस बात का ध्यान रखा था, कि हर ग्रूप में दो मस्बूत और तीन कमजोर टीमें रहे, पाकि चारों ग्रूप से दो दो टॉप टीम ही, सुपर एट स्टेज में पहुंचे और अगला स्टेज चैलेंजिंग हो, लेकिन मजबूर टीमों की हार ने ICC के प्लान पर पानी फेरने का काम कर दिया, अब जरा समझे पाकिस्तान के हालात इस वक्त कैसे हैं, पाकिस्तान आज हारा तो अगला स्टेज लगबग नामुम्किल, पाकिस्तान अपने पहले ही ग्रूप मैच में अमारिका से हार गई, इस हार से टीम ग्रूप एक के पॉइंट सेवल में चौ पहरा दिया, तो दोनों ही टीमों के छेचे पॉइंट्स हो जाएंगे, ऐसे में ग्रूप A से भारत और अमेरिका की दो टीमें क्वालिफाई हो जाएंगे, वहीं 2022 की रिनर अप टीम पाकिस्तान का सफर ग्रूप स्टेज में ही खत्म हो जाएगा, पाकिस्तान पर पूरी बले बाजी कर सिर्फ एक सो तीन रंकर टार्गेट दिया, साउट अफरीका ने टीट्वेडी मैच के लिहाज से, ये मामूली सा स्कोर भी उननिस्वे ओवर में चेस किया था, वो भी छे विकेट खोकर, यानि आज की पिच पर गेंद बाजों की बले बले, पाकिस्तान के अमास शाहिन शाफरीदी, मौमद आमिर, हारिस रौफ और नसीम शाज जैसे तेज गेंद बाज है, हाला कि अमारिका के खिलाफ ये पेस बैटरी फूस साबित हुई थी, और एक सो साट रंका स्कोर भी डिफर्ट नहीं कर पाई थी, खैर, अब पाकिस्तान के आज के मुका पेसंटेज 71.4 है, मतलब साफ है कि अगर भारत थी, टॉस जीता और पहले गेंद बाजी की, तो पाकिस्तान की हार तैह हो जाएगी, और नियोक के पिछ का भी यही रिकॉर्ड है, नियोक के नसाओ काउंटी स्टेडियम में अब तक 4 मैच खेले गए, तीन बार बाद में बाटिंग करने वाली टीम जीती, यहां हाइस्ट स्कोर 137 रन है, दो मैचों में पहली पारी का स्कोर 100 से नीचे रहा, मतलब यह कि आज के मुकाबले में जीतार से पहले टॉस का सिकंदर होना जरूरी है, यानि सिक्का जिसके पक्ष में गिरेगा, वही आज बाहू बली ब झाल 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 झाल